अगर आप इसको फेंक देते हैं तो एक बार ज़रूर देख लीजिए, आपकी बहुत ही बिगड़ी हुई काम आसान हो जाएगी और आपको बिल्कुल मेहनत करनी नहीं पड़ेगी। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक. कैसे सब लोग? आई होप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों चलिए छोटे छोटे चीज़ें हाँ हमने आप लोगों के लिए लेकर आए हैं, जिसे आप देखने के बाद आपकी काम काफ़ी हद तक आसान हो जाएगी। और अगर पसंद आएगी तो लाइक कमेंट शेयर कीजिए। शेयर करने से सभी लोगों के पास पहुंच जाती है, तो चीज़ें खराब होने से बच जाती है और सबसे बड़ी बात हमारी पैसों की बचत भी हो जाती है। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे वीडियो में, देखते हैं क्या क्या यूजफुल वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। आए दिन आप लोग परेशान होते हैं। आप मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं प्लीज आप नाम, शहर, गली प्लीज कमेंट में बताएं ताकि मैं आपको एक थैंक्स बता सकूँ। तो देर ना करके चलिए शुरू करते हैं यूजफुल वीडियो। पहला वीडियो लहसुन को लेकर है दोस्तों। मैंने चार पांच के लिए लहसुन यहाँ पे निकाल के इसके छिलका उतार दी। छिलका उतारने के बाद थोड़ी सी मैंने यहाँ पे कद्दूकस कर ली, मैंने मतलब मैंने थोड़ा सा मैंने यहाँ पे ओखली में इसको क्रश कर ली। उसके बाद हम इसमें दो या एक और नहीं तो एक दो तीन कुछ भी हो, हम थोड़ा बहुत इसमें कपूर डालेंगे। कौन सा कपूर ये ध्यान रखनी बहुत ज़रूरी है। हम जब पूजा करते हैं कपूर, वो कपूर डालनी है। कपड़े में जो डालते हैं कपूर वो मत डालिए। और देखिए हमने ये थोड़े लहसुन में थोड़े कपूर हमने मिला लिए हैं, तो इसको कहाँ पे कैसे क्यों इस्तेमाल करनी है ये ध्यान से देख लीजिए दोस्तों। हम इस कपूर को हम क्या करेंगे, हमारे टंकी में रखेंगे। टंकी के नीचे के हिस्से में जो छोटे छोटे छेद होती है, छोटे छोटे छेद, उसी छेद में चार छेद, जितने भी छेद है ना उसी में थोड़ा थोड़ा हम डाल देते। क्या होता है ना, हमारे टंकी होती है पूरा महीना दो महीना ऐसे ही किचन स्लैब के नीचे रहती है, तो हम जब तक हमारी गैस खत्म ना हो तब तक ये रहती है। तो जब भी, भी हम इसको निकालते हैं ना, बहुत ही अजीब चीज घट जाती है उसके अंदर। क्या होता है ना, पूरे कॉकरोच घर कर लेते हैं, हमारे टंकी के नीचे अंडा दे देते हैं, कोई भी हमारी छोटे छोटे कीड़े इसके अंदर रह जाते हैं, हमारी छिपकली वगैरह। इस खुशबू से वो लोग अंदर रहेंगे नहीं, अगर आ जाएंगे तो वो भाग जाएंगे। और अगर बाहर भी आप टंकी रखते हैं, एक्स्ट्रा टंकी, उसके नीचे भी आप ऐसे कर सकते हैं ताकि छोटे छोटे कीड़े हमारे घर पे एक्स्ट्रा ना हो, कॉकरोच अंडा वगैरह ना दे और हम फालतू की परेशानी ना उठानी पड़े। तो दूसरी वाली चीजें हम यहाँ पे देख लेते हैं। हम एक कटोरी लेते हैं और इसमें एक इनो डाल देते हैं। अगर इनो नहीं है आप सोडा ले सकते हैं, मीठा सोडा हो नहीं तो कपड़े साफ करने वाली सोडा हो, बहुत ही अच्छे काम होते हैं। एक नींबू लेके उसको काट के इस तरह से एक हिस्सा हमें चाहिए, अगर पुरानी नींबू है वो भी काम चल जाएगी। नींबू को डायरेक्टली आप उस इनो या सोडा के ऊपर इस तरह से दबाइए ताकि वो चीज नींबू में आ जाए। अगर सोडा ले रहे तो इसके साथ थोड़ा नमक आप मिला लीजिए। तो हमें करना क्या है, यहाँ पे देखिए दोस्तों, किचन में चले जाते हैं और किचन की टॉप के ऊपर गैस स्टोव हमारी होती है, वो स्टोव हम सब कुछ हमेशा साफ करते हैं। लेकिन देखिए अब मैं ये बटन को निकाल दी, मैंने नॉब को निकाल दी, तो इसकी हालत दोस्तों देखिए, हर घर में, हर किचन में, हर गैस के साथ ऐसी हालत होती है। लेकिन हम अनदेखा करते हैं इस चीज को। अगर आप अनदेखा करते हैं इस चीज को तो बहुत ही परेशानी उठानी पड़ेगी, बहुत ही भुगतना पड़ेगा, बहुत ही खतरनाक होती है। तो यहाँ पे हम इस चीज़ों को आप महीने में एक बार ज़रूर कीजिए। इससे क्या कीजिए, वो नींबू को घिस लीजिए, हमें कुछ भी रगड़ना करना कुछ भी नहीं होगा। ये जो धूल मेल जमी है, चिकनाई है, कुछ भी ये जो हम खाना बनाते हैं, तेल की चिकनाई है, सब कुछ है बैठ जाती है, वो निकलता भी नहीं है। अगर हम ये नींबू और हमने इनो को उसकी जो मिश्रण है इसके ऊपर लगा के दस मिनट छोड़ दीजिए। अब हम कुछ भी ब्रश वगैरह, चूना वगैरह कुछ भी लगाते हैं ना, वो मिक्सचर पूरा फूल गया है। जो देखिए गंदगी पूरी फूल चुकी है। अब ये गंदगी आसानी से निकल जाएगी। टूथब्रश से आप साफ कर सकते हैं, जूने से साफ कर सकते हैं, छोटे छोटे हमारी टूथपिक से भी साफ कर सकते हैं। करने के बाद हम टूथब्रश से थोड़ा साबुन लिक्विड कुछ भी लगा के थोड़ा घिस लीजिए, ये पूरा साफ हो जाएगी। कभी-कभी हम इसको बिल्कुल ध्यान नहीं देते और यहाँ पे गलती हो जाती है, ये नॉब हमारी टूट जाती है और गैस की लीकेज यहीं से होती है और गैस की चूल्हा ठीक से जलता नहीं क्योंकि ये जाम हो जाती है। ये सारे चीज़ों को आप कैसे घर पे निपटा सकते हैं ये बात देख लीजिए दोस्तों, क्योंकि छोटी-छोटी चीज़ें हम अगर बाहर से मैकेनिक बुलाएंगे, सर्विस बुलाएंगे तो उसी में ही ज़्यादा खर्चा होता है। और एक बार आप देख लीजिए उनको बुला के और उसके बाद आप ये सर्विस हमेशा घर पे कीजिए और सर्विस बुलाने की ज़रूरत नहीं। अगर आप ये वीडियो देख लेते हैं तो आपकी काफ़ी हद तक ये नॉब साफ करने की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। बहुत सारे गृहिणियाँ ये चीज़ों को अनदेखा करती है, ये बिल्कुल मत कीजिए, बहुत ही डेंजरस होता है। मैंने आपके सामने एक कुछ साफ कर ली, दूसरी वाले हिस्से को हमने लगा लिए थे नींबू और इनो। अब हम जूने से थोड़ा घिस लेते हैं, ये पूरा फूल चुका है, अब निकालना बहुत ही आसान है। तो देखिए किस तरह से ये निकल चुका है। थोड़ी ब्रश लगा देंगे तो ये काफी हद तक हमारी बाहर आ जाएगी। इसी तरह से आप अपनी किचन को जैसे साफ रखते हैं, बर्तन वगैरह करते हैं, और इसी के साथ अपनी गैस स्टोव की ये नॉब के हिस्से को कभी इग्नोर मत कीजिए, खतरा यहीं से होती है और सारे मुसीबत यहीं से शुरू हो जाती है। पैसों की खर्चा, जान, अपनी खुद की जान की खर्चा, मतलब जान की बाजी भी लग जाती है क्योंकि इसी से गैस लीकेज होती है, कभी-कभी दुर्घटना भी घट जाती है। ये होने से बचा सकते हैं आप एक छोटे सा काम करके अपनी चीज़ों को साफ रख के। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले usefultips की तरफ। अगला टिप्स तो बहुत ही जुगाड़ू है। एक कॉटन वाली कपड़ा लेते हैं, कोई भी कहो लेकिन कॉटन होनी बहुत ही ज़रूरी है। एक टुकड़ा कॉटन हम लेते, मतलब कॉटन की कपड़ा लेते, इसके ऊपर हमारी जो बेसिक सामान होती है हमारे किचन में वो ले आते हैं, जो कि नमक के सबसे बेसिक सामान हर किचन में मिल जाती है, पतला वाला नमक, मतलब पूरा जो पाउडर वाली नमक। और इसमें एक चम्मच हम हल्दी मिलाते हैं, नमक एक चम्मच, हल्दी एक चम्मच, दोनों चीज़ों को बहुत ही अच्छी तरह से हम पहले मिक्स करेंगे। दोनों चीज़ यहाँ पे मिलनी चाहिए। और हाँ दोस्तों, इसमें पानी वगैरह कुछ भी मत डालिए, ये पूरा सूखा में मिक्स हो जानी चाहिए। हमारी चीज़ें में मिक्स हो चुकी है। अब एक या दो कपूर आप इसमें डाल दीजिए। पूजा की कपूर है वो डाल दीजिए, खाने की कपूर है वो डाल दीजिए, बहुत ही अच्छा होता है। लेकिन कपड़े वाले कपूर बिल्कुल इस्तेमाल मत कीजिए।
तो इसको हम अच्छे से मोड़ लेते हैं। मोड़ने के बाद एक अच्छे वाला टाई करते हैं, एक या दो हम नॉट लगाते हैं ताकि ये ना खुले। इसलिए मैंने बोला कि आप कॉटन की सूती का कपड़ा ले, अगर आप टाई करेंगे तो नहीं खुलेगी, अगर और कुछ मटेरियल की हो जाएगी तो खुल जाएगी, ये होना नहीं चाहिए। तो देखिए ये पोटली हमने बनानी, कहाँ पे कैसे क्यों यूज करना है ये देख लीजिए। हमारे हमारे घर पे जो बोरी होता है, जो बोरी में हम गेहूं वगैरह रखते हैं, चावल वगैरह रखते हैं, जबकि ज़्यादा जब बोरी भर के लेकर आते हैं कंटेनर में इसको शिफ्ट कर लेते हैं। उसके बाद हम कुछ चीज़ें हम बोरी में भी रख लेते हैं, जैसे कि बहुत सारे दालें हम गांव से लेकर आते हैं, बहुत सारी चीज़ें हम बोरी में हमारे घर पे अक्सर रह जाती है। तो इसी बोरी के साथ एक समस्या होती है। तो हम देखिए चावल जब भी मैं रखती हूँ इस तरह से कर लेती हूँ। जब भी आपको चावल बोरी में रखना है, दालें वगैरह गेहूं वगैरह, आप छोटा सा काम कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पे हमने ये जो पोटली बनाया है, ये जो चावल है पूरा फ्रेश चावल हमने लेकर लाए हैं ये दुकान से। इसको आप कैसे क्या कर सकते हैं इसके साथ, ये जो पोटली हमने लिया है इस पोटली को आप क्या कीजिए, चावल के ऊपर डाल दीजिए। इसको अंदर रखने की कोई भी ज़रूरत नहीं, थोड़ा बहुत ही ऊपर रहनी चाहिए ताकि इसकी जो खुशबू है, इस खुशबू की वजह से कीड़े वगैरह ना लगे चावल में। लेकिन कभी-कभी एयर कांटेक्ट में आके, हवा की कांटेक्ट में आके हमारे चावल में कीड़े लग जाते हैं, दालें में, गेहूं में बहुत सारी दिक्कत उठानी पड़ती है। अगर गेहूं आप बोरी में रख रहे हैं तो छोटा सा काम ज़रूर कर लीजिए, और डिब्बे में भी रख रहे हैं वो भी कर सकते हैं, कोई भी खतरा नहीं है। जब भी हम खाना बनाते, धो के चावल बनाते, दालें धो के बनाते, तो इसमें सारी चीज़ें निकल जाती है। आई होप छोटा सी टिप्स आपको पसंद आए। तो चलिए बढ़ते हैं अगले usefultips की तरफ। घर पे जो भी पॉलीथीन वगैरह आपके पास है आप ले आइए। तो मेरे पास ये देखिए आटे की जो पैकेट होती है, पाँच किलो आटे की पैकेट है, मैं जो चाहूँ वही पॉलीथीन में बना सकती हूँ पैकेट में। तो ये आटे के पैकेट मुझे इजी लगा। तो देखिए इसको हम खोल देते हैं, पूरा ओपन कर देते हैं, नीचे का हिस्सा ऊपर का हिस्सा मैंने काट के निकाल दी। और यहाँ पे इसको हम फिर से हमने ये दो पार्ट है, तो इसको हम हमें छोटा सा पार्ट इसमें से चाहिए। तो देखिए मैं इस तरह से काट रही हूँ, इस साइड वाला हिस्सा मुझे चाहिए और दूसरी वाले हिस्सा मुझे नहीं चाहिए, इस साइड वाले हिस्सा। और ये पैकेट थोड़ा मोटा होता है, इसीलिए मैंने यही पैकेट को प्रेफर किया है। इसकी कारण क्या है, कहाँ पे कैसे हमें इस्तेमाल करनी है, ये ध्यान से दोस्तों देख लीजिए। ये पैकेट को लेते हैं, अच्छे से साफ कर लेते हैं, आटे वगैरह लग के रहते हैं। तो हम क्या करेंगे, कपड़े की मदद से इस पैकेट को अच्छे से साफ कर लेंगे। आपकी मर्जी, आप जो भी कलर यूज कर सकते हैं, लेकिन मुझे ये कलर अच्छा लगा इसीलिए। तो साफ करने के बाद इसके ऊपर थोड़ा सा हम तेल लगाते हैं, रिफाइन हो, नारियल तेल हो, सरसों के तेल हो, कुछ भी हो, आप अच्छे से इसके ऊपर थोड़ा तेल लगा लीजिए। थोड़ा जैसे इस तरह से, ज़्यादा नहीं और कम भी नहीं, इसी तरह से जैसे मैं तेल ग्रीस कर रही हूँ इस पे, मैं ये कवर के ऊपर, तो ऊपर के हिस्सा हम कर लेते हैं।
इस पैकेट को हमें कैसे इस्तेमाल करनी है ये दोस्तों देख लीजिए। चले आते हैं हमारे फ्रिज के पास। फ्रिज में हमारी जो फ्रीजर होती है, डीपर में होती है, उसको हम खोल देते हैं। खोलने के बाद देखिए हमेशा इसकी हालत ऐसे होके रहती है तो पूरा इसके अंदर बर्फ़ जम जाता है। और जब भी हमें कुछ चीज़ें देखिए, हमारी जो आइस ट्रे उठ भी नहीं रहा है, ये बिल्कुल चिपक गया है। जो भी चीज़ आप लोग रखेंगे, आप हड़बड़ी में आके डिपर से कुछ लेना चाहेंगे, वो बिल्कुल नहीं उठेगा, ताकि ये टूट जाए पर ना उठे, ये उसकी होती है। तो आप क्या करेंगे, जब भी आपकी डीपर में बहुत सारा बर्फ़ होता है तो एक छोटा सा आप काम कर लीजिए, ये टूटने से आप बचा लगे और जल्दी जल्दी में आपको फ्रीजर में से सारे चीज़ें सेफ मिल जाएगी, आप अच्छे से इसमें से निकाल सकते हैं। ऐसा हमें क्या करना है दोस्तों देख लीजिए, हमें जो हमारी जो फ्रिज की डीपर है, हम क्या करेंगे, पहले करंट ऑफ करेंगे। करने के बाद हम इसका पूरा आइस को मेल्ट करेंगे और करंट ऑफ करके पूरा हम इसको साफ कर लेंगे। करने के बाद ये जो कवर हम हमने रखा है इसके ऊपर तेल लगा के इसी को आप डाल दीजिए। तेल ऊपर रहनी बहुत ही ज़रूरी है। अब इसके बाद आप देखिए, तेल जो होती है किसी को किसी के साथ लगने नहीं देता है, तो इसके बाद आप इसके ऊपर जो भी रखिए ना, तेल चिपकने नहीं देता है और आपकी आइस ट्रे की टूटने की संभावना बहुत कम है। कुछ भी चीज़ें आप डिपर में कुछ बर्तन वगैरह में रखते हैं तो तुरंत आप आके इसको ले सकते हैं, वो चिपकता नहीं लेकिन जल्दी ही निकल जाता है, पूरा जल्दी आप तुरंत निकाल सकते हैं जितनी भी बर्फ जमे। छोटा सा टिप्स है लेकिन आपको सभी लोगों को फ्रिज के अंदर ये तकलीफ दूर हो जाएगी।
तो
तो कैसा लगा आज का वीडियो प्लीज कमेंट में बताइए। तो चलिए मिलते हैं कल के अगले usefultips में, ताकि आप लोगों की मदद हो सके। तब तक के लिए दोस्तों take care and bye bye. सारे टिप्स बहुत ही यूजफुल है, आप एक बार यूज करके देखिए, आपकी काम की बहुत ही usefultips है, आप बिल्कुल भूलेंगे नहीं, हमेशा पसंद करेंगे करना।